नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है Pakistan A tour of New Zealand का, जो खेला जाएगा न्यूजीलैंड 11 के खिलाफ पाकिस्तान ए का। मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो, because हम लोग ना बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो अब तक न्यूजीलैंड के लिए रिप्रेजेंट किया है, बट उन्होंने गाइस ये बड़े लेवल के मैचेस में रिप्रेजेंट नहीं किया। I mean ये अंडर 19 प्लेयर्स है बहुत सारे हैं, कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको सिलेक्शन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो गाइस टेस्ट मैचेस में ज़्यादा खेलते हैं, लिस्ट फर्स्ट क्लास मैचेस ज़्यादा खेलते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में सभी प्लेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो। एंड यस, चैनल में नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम लोग इस चैनल में क्या क्या कवर कर रहे हैं already, women super smash, men's super smash, फिर होगा guys Odisha T20 and Big Bash League, जो BBL I think बहुत अच्छा जा रहा है आप लोग के लिए। I hope ये कंटिन्यू रहेगा। तो यार आप इस चैनल को फॉलो कर लेना, I mean YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना, और आप चाहो तो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन हो सकते हो। ये final team and final information आपको इधर ही मिलने वाला है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने इवन कुछ विनिंग्स भी अपना शेयर किया था, जहाँ इस ऐप में मैं ज़्यादा खेलना पसंद करता हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, सॉरी कमेंट सेक्शन में भी डाल दूंगा, और आपको मिलेगा हमारे चैनल का भी डायरेक्ट लिंक कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ रहेगा, सबसे ऊपर कमेंट सेक्शन में हमारे चैनल का लिंक, और आप सर्च भी कर सकते हो fantasyduniya, तो आप ना ज्वाइन हो जाना, ठीक है। आपको इधर ही मिलने वाला है अपडेटेड टीम, एंड इस ऐप में अगर खेलना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे खेल सकते हो। मैं स्मॉल लीग्स उसी ऐप में खेलता हूँ, because उधर ना गाइस आपको कमीशन कम लगता होगा, एंड I think मेरे लिए ये मैटर बहुत ज़्यादा करता है। जितने भी विनिंग्स आप देखोगे मेरा सभी स्मॉल लीग्स उसी ऐप में। तो New Zealand 11 and Pakistan A Lincoln में खेला जाएगा। 170 कुछ आगे दिन एक मैच हुआ था, 169 किया था, जो 169 किया था, जो 170 चेस कर लिया था पाकिस्तानी ने। गाइस उस मैच में ना एक चीज़ प्रूव हो गया था, पाकिस्तान ए का बॉलिंग लाइनअप कितना घटिया है, कितना घटिया बॉल कर सकता है guys. Wahab Riaz and Haris Rauf दोनों जो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस प्लेयर है, एंड बाकी तो गाइस छोटे प्लेयर्स है, ज़्यादा मैचेस खेले नहीं, बट हाँ ये दो कितना घटिया बॉल कर सकता है वो प्रूव हो चुका है उस मैच में। न्यूजीलैंड 11 के लिए क्यू सुंडे जो अंडर 19 खेल के आएंगे, because उस मैच में ना जो प्लेयर्स ओपोनेंट में थे ना वो सब न्यूजीलैंड के जो फर्स्ट ग्रेड मैचेस है उसमें भी वो प्लेयर्स पार्टिसिपेट नहीं करता था, वो सेकंड ग्रेड मैचेस खेलते थे, यूनिवर्सिटी लेवल के मैचेस खेलते थे, बहुत नीचे लेवल के मैचेस खेलते थे, तो उनके खिलाफ इतना घटिया परफॉर्मेंस था पाकिस्तान ए का। तो इस मैच में भी तो ऑलमोस्ट सेम ही टीम है, ज़्यादा अच्छा टीम ये नहीं है। यहाँ पे गाइस जीत रवल एक प्लेयर है जो आपके लिए कुछ मैचेस ये जो फर्स्ट क्लास मैचेस खेलते हैं गाइस, बेसिकली ये ज़्यादा फर्स्ट क्लास मैचेस खेलते हैं, first class matches means unlimited overs matches, कुछ गाइस ये लिस्टे मैचेस खेलते हैं, बट ये T20 बहुत कम खेलता है। इनका 33 मैच में 32 इनिंग 676 रन है T20 matches में, ज़्यादा खेले नहीं है। क्यू सुंडे अंडर 19 खेल के आ रहे हैं, इनका ज़्यादा रिसेंट रिकॉर्ड है नहीं, अंडर 19 में 1 32 2 19 10 है। जे कार्टर 12 इनिंग्स 142 रन, इनका भी औसत बहुत घटिया है। I think ना ये प्लेयर मेरे लिए इंपॉर्टेंट होगा, राइस मडियू, ये यूनिवर्सिटी लेवल के जो मैचेस थे उसमें अच्छे खासे रन है, बहुत अटैकिंग स्ट्राइक रेट से खेलते हैं। अगर ये तो ओपन करेंगे पक्का है गाइस, प्रोबेबली जीत रवल और ये ओपन करने वाला है। अगर ये राइस मडियू अगर पहला 8 ओवर भी खेल गया ना, I think ये ईजी 40-50 रन कर देंगे।
एंड बहुत अच्छा पंत पिक है। अब तक सिलेक्शन शायद 6-5-7% होगा। अंडर 19 में भी इनका परफॉर्मेंस देखो 1, 26, 42, 86, 51, 32, बहुत अच्छे प्लेयर है। I think एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाले अगर आप कंपेयर करोगे दूसरे प्लेयर्स के साथ, ठीक है। इवन ये 4 मैचेस भी खेले थे तो ठीक ठाक प्लेयर होंगे आपके लिए, आप मस्ट पिक है मेरे हिसाब से। एफ लैलमैन को आप ट्राई कर सकते हो, कुछ 24, 29, 31, 13, 37 इनका रिसेंट स्कोर था जो अंडर 19 में भी खेले थे। अंडर 19 का स्कोर बता रहा हूँ, ठीक ठाक है, बहुत हाईफाई नहीं है, मिडिल ऑर्डर बैटिंग करेंगे। Jacob Bhula I think 1 down खेलने वाले, right arm off spin. Recently ना ज़्यादा ये बॉलिंग करते नहीं है, बट हाँ आप दूसरे अगर कंपेयर करोगे टीम में तो दूसरे प्लेयर्स कोई है ही नहीं आपको लेने लायक, तो I think तो इसीलिए मैं इनको लूंगा। जैकब भोला को राइट आर्म ऑफ स्पिन करते हुए दिखोगे। Rice Harrison right arm medium 0 5 7 1 29, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, बट हाँ ये अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेंगे ट्राई कर सकते हो। ये ना मैंने 4 मैचेस के रिकॉर्ड लिखे थे जहाँ पे इन्होंने एक मैच में 2 लिया था, एक में 2 लिया था, 15 रन, फिर 1 विकेट लिया। फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेंगे तो राइस हैरिसन ले सकते हो। कंपेयर टू अदर बॉलर्स ये कुछ मुझे ढंग का लगा तो इसलिए मैं शायद इनको लूंगा। एफ शीट को मैं नहीं लूंगा, रिसेंट मैचेस के रिकॉर्ड इनका खास है नहीं, 8 मैच में 7 विकेट है। एच शिपली गाइस, अब बताता हूँ मैं शिपली के बारे में। इनका 28 2 0 14 0 15 2 36 10। हाँ एच शिपली जो है ना ये एज अ बैटिंग ऑलराउंडर खेलते हैं। इनको dream11 ने क्या किया, प्यार करके इनको बॉलिंग एज अ बॉलर डाल दिया। ये खेलेंगे एज अ बैटिंग ऑलराउंडर, पहले as a batsman, middle order batsman, 3 down batsman, फिर ये बनेंगे 2 ओवर के बॉलर, शायद करने से भी मैक्सिमम 2 ओवर करेगा, इससे ज़्यादा करेगा नहीं। इवन एफ शीट जो फर्स्ट मैच था वो भी ज़्यादा सक्सेसफुल था नहीं इनका। इवन एच शिपली जो एक मैच खेल रहा था गाइस न्यूज़ कुछ दूसरे टीम्स के लिए गाइस पाकिस्तान के खिलाफ, तो वहाँ पे एच शिपली ने अच्छा बैटिंग किया था, ना कि अच्छा बॉलिंग किया था, ठीक है। आदित्य अशोक अंडर 19 स्पिनर है गाइस, इनका रिसेंट रिकॉर्ड तो 1 विकेट पे 44, 0 60, 0 7, 3 विकेट फिर 3 विकेट गाइस। ये एक लेफ्ट आर्म स्पिनर है, मैं एकदम क्लियरली आपको बता देता हूँ, जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं, बहुत हाई फाई इसका रिकॉर्ड है था नहीं अंडर 19 लेवल में। जो यहाँ पे गाइस रोहेल नज़ीर भी थे पाकिस्तान के लिए जो रिसेंटली अच्छा खेल रहे, बट एक चीज़ याद रखो पाकिस्तान अच्छा स्पिन खेलता है, तो आदित्य अशोक कितना इफेक्टिव होगा ये आप सोच लेना। I don't think ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होने वाले ये। जे मैके का रिसेंट रिकॉर्ड खास है नहीं। टी प्रिंगल अंडर 19 खेल के आ रहे हैं गाइस, एंड डब्ल्यू वो रूरकी दोनों अंडर 19 खेल के आ रहे हैं, दोनों का आपको गाइस मीडियम पेस बॉलिंग करते हुए दिखोगे, बट I don't think ये आपको बहुत ज़्यादा टिंकर है, मतलब इनको लेकर सोचना भी है आपके लिए। I don't think ये ज़्यादा कुछ करेंगे भी। एंड ये जो न्यूजीलैंड 11 है ना गाइस, ये I think ना ये देखो सभी अंडर 19 लेवल के प्लेयर एंड जैकब वोला और जीत रावल को छोड़ के बाकी सब अंडर 19 लेवल के प्लेयर्स को डाल दिया। एच शिपली नहीं खेला बट ये भी यंग प्लेयर है, तो ये भी एक बहुत ही वीक टीम है, ठीक है। और पाकिस्तान एक ही खिला, अगर देखो लास्ट मैच जहाँ पे हम लोग भरोसा किया था हैदर अली, वहाँ पे गाइस चले नहीं ज़्यादा। लास्ट मैच के रिकॉर्ड I hope आपको मालूम होगा, जहाँ पे गाइस 2 ही प्लेयर खेल दिया था, रोहिल नज़ीर था एक एंड दूसरा था हुसैन तलाक। तो मैंने ये लिखा नहीं, आपको ऑलमोस्ट शायद मालूम होगा लास्ट मैच के रिकॉर्ड्स, तो मैं ज़्यादा कंपेयर नहीं करूंगा। बट हाँ हैदर अली गाइस एक लास्ट मैच में कुछ खास किया नहीं था। जीशन मलिक का 12-13 रन था, but Rohail Nazir Hussain Talat middle order से खेला खत्म कर दिया था। डी अजीज एक मैच में 28 किया था। अहमद भट्ट लास्ट मैच में विकेट लेते हुए दिखे आपको। इफ्तिखार अहमद चले नहीं। खुशदिल शाह एक मैच में बॉलिंग किया।
एंड लास्ट मैच में तो इफ्तिखार अहमद खेले भी नहीं। उस्मान कादिर का गाइस लास्ट मैच में एक विकेट था। Haris Rauf I don't think कि ये कहाँ से बॉलिंग कर रहे हैं, बट 2 विकेट ले गया था लास्ट मैच में जी। वो आप एक्सपेक्ट करोगे हरीश रॉफ से थोड़ा ज़्यादा विकेट्स। मोहम्मद हसनैन का एक विकेट फर्स्ट मैच में था, लास्ट मैच ये खेले नहीं, सेकंड मैच में था मोहम्मद हसनैन। अब देखो हाँ ये क्या हो सकता है इस मैच में। I think ऐसा मेरा मानना है कि एटलीस्ट हरीश रॉफ को बिठाया जाएगा और मोहम्मद हसनैन एम मूसा शायद दोनों खेलेंगे कल, वहाब रियाज भी शायद बैठेंगे, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। ये आपको तो प्लेइंग 11 मिल जाएगा, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, don't worry. Batting order भी कंप्लीट बैटिंग ऑर्डर मिलेगा, ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर। बट तभी भी हम लोग अगर देखते हैं तो I think ऐसा मेरा मानना है, अगर आपको ज़्यादा सोचना पड़ेगा तो इससे जीत रावल शायद रस मैरियू का साथ ओपन करेगा, वन डाउन खेलेगा जेवुला, फिर शायद लेलमैन और सुंडे से कोई एक, फिर और जे कार्टर, फिर ये होगा इनका ऑर्डर। टॉप के 3 शायद यही होने वाले हैं। एंड I think यही 3 इंपॉर्टेंट बैट्समैन है आपको लेना है जिनको, एंड एच शिपले को लेना है बॉलिंग सेक्शन से, जो आपको बैटिंग करेंगे, शायद बॉलिंग करें, ऐसा मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा ये बॉलिंग करेंगे। और आपको अगर थोड़ा मतलब अच्छा खासा मतलब थोड़ा भी रिस्क लेना है और इवन अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होता है इनका, I mean Pakistani का, तब आप आर हैरिसन को ट्राई करना है। इनका रिसेंट फोन रिकॉर्ड अच्छा था तो मैं हैरिसन को लूँगा, अदरवाइज ज़्यादा प्लेयर है नहीं आपको न्यूजीलैंड 11 की तरफ से। एनालिसिस में क्या होता है, Pakistan A showed their bowling strength, हाँ कितना घटिया स्ट्रेंथ होगा, 0 है guys. Both team can score due to less quality bowler, ऐसा मेरा मानना है। And Jeet Rawal, Jacob Bhula both are not a good T20 player, ये याद रखो। हो सकता है कि कल बहुत ज़्यादा रन करे, बट ये दो ज़्यादा T20 खेले भी नहीं एंड बहुत ज़्यादा मतलब इनका नाम भी नहीं है कि as a T20 player. Rice Mariu क्या किया था, will be Pant, क्यों इनका मैं यूनिवर्सिटी लेवल के मैचेस देखिए, अंडर 19 मैचेस भी अच्छे खेले थे एंड बहुत अच्छे पंत होने वाले हैं गाइस। इवन यूनिवर्सिटी लेवल के मैचेस में शायद दिसंबर और नवंबर में इन्होंने एक शतक भी किया था, अच्छा खासा बैट्समैन है गाइस। मोहम्मद हसनैन अगर खेलते तो मैं मस्ट ले लूँगा, ये अच्छे स्पीड में बॉलिंग करते हैं, डेथ भी करेंगे, थोड़ा तो दिक्कत देगा शायद, ऐसा मेरा मानना है। सेफ कैप्टन हैदर अली और रोहेल नजीर, ये दो सेफेस्ट कैप्टन है। अब देखो ये कब कैप्टन थे सेफेस्ट, अगर हैदर अली सॉरी अगर पाकिस्तान फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग कर लेता है तब हैदर अली एंड रोहेल नजीर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन रख लेना, ये सेफेस्ट होंगे। I think Haris Rauf कल नहीं खेलेगा, ठीक है। अगर हरीश रॉफ खेलता है, अगर पाकिस्तान बॉलिंग करता है फर्स्ट तो ठीक है, हैदर अली कैप्टन, हरीश रॉफ भेसी, ये डिफॉल्ट पिक होगा, इसी से जाना, because Haris Rauf क्या मालूम कल 4 विकेट ले जाए। Rice Mariu as a differential captain vice captain जरूर यूज़ करो, बहुत शानदार बैट्समैन है यार, कल देखोगे आप तो I hope ये कल स्कोर करेंगे एंड अच्छे खासे बैट्समैन है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना एंड यस चैनल में नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ। आफ्टर टॉस शायद मैं आपको फाइनल टीम दूंगा और यस इन्फॉर्मेशन तो मैं जरूर से देने वाला हूँ एंड मैं डिस्क्रिप्शन में ना लिंक ऐड कर दूंगा, इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा इस मैच का जो वुमेन सुपर स्मैश T20 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया, एक अच्छा खासा मैच होगा, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और आपको इसका आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा कमेंट सेक्शन में, तो ज्वाइन हो जाना है। फिलहाल जो मैंने टीम क्रिएट किया मैं आपको दिखा देता हूँ, चलते हैं।
मैंने क्या किया, हैदर को कैप्टन रखा, वीसी रखा जीत रावल को। ये चेंज हो सकते हैं, मैं बता देता हूँ ये क्या कंडीशन में चेंज होगा। अगर पाकिस्तान फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग ले लेता है तो रोहेल नज़ीर बन जाएंगे वाइस कैप्टन। अगर पाकिस्तान फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेगा, अगर हरिस रऊफ खेलेगा तो मैं हरिस रऊफ को वाइस कैप्टन शायद बना दूँ, ठीक है। रेस्ट मेरा ये टीम लेगा, मैंने हुसैन को लिया because ये टू डाउन खेलेंगे, ये कमजोर टीम के अगेंस्ट ना अच्छे खेलेंगे गाइस। जीशन मलिक को मैंने ट्राई कर लिया, जीत रावल, राइस मेडियो को मैं जरूर रखूंगा, जैकब वोला को मैं <laughs> मिस नहीं करूंगा, अहमद भट्ट लिया, उस्मान कादिर लिया एंड एच शिपली जो एज अ ऑलराउंडर खेलने वाले, not as a bowler यार। तो I hope इस टीम में ना कोई ढंग का बॉलर है नहीं। आर हैरिसन आ सकते हैं अगर पाकिस्तान ने फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग ले लिया ना तो आर हैरिसन आ सकते हैं, मैं बता देता हूँ। रेस्ट मैं किसी को शायद ट्राई ना करूँ। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर देना एंड इस चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ। Thank you guys.